और एक्यूज नम्बर वन खोण है? यह कहए निर्मला सितर रामन और एक्यूज नम्बर वन वि eli जो वित्समंत्री एक्यूज नम्बर टू ed जो वित्समंत्री, नीचे आता है कंट्रोल करती है ऌही और bjb कै कारी करता है यह क्यों किया सो दिन एक F.I.R. दर्ज किया गया एक विशेश अदालत ने कहा कि F.I.R. दर्ज किया यह इलेक्टर बॉन्ड गोठा लेके संदर में और यह देखे यह पांच पंचे का F.I.R. है कनड़ा में है पर मैं आपको बताओंगा एक्यूज नंबर वन कौन है एक्यूज नंबर वन है निर्मला सितरावन एक्यूज नंबर टू है एडी एक्यूज नंबर त्री है बीजेपी पार्टी और एक्यूज नंबर फोर और फाइव कुछ बीजेपी के कारे करता है पर एक्यूज नंबर वन वित्तमंत्री फोरण इनको इस्तिफा देना विशेश अदालत ने क्यों आदेश दी कोई व्यक्ती निजी व्यक्ती गए थे कोट में ED को लेकर उन्होंने कहा ED में Electral Bond को लेकर उन्होंने कहा कि Electral Bond में धंकी देकर पैसा वस्जिली किया गया चंदा एकटा किया गया और मैंने कई बार समझाया है चार रास्ते अपना गये अपनाये थे छे साल तक पहला रास्ता था चंदा दो धंदा लो दूसरा रास्ता था ठेका लो रिश्वत दो तीसरा था हफ़ता वसूली और चोथा फर्जी कंपनी ED और Income Tax का दुरूपयोग हुआ लोगों की खिलाफ ED और Income Tax छोड़े गए उन्होंने इलेक्टरल बांड खरीदा तब ED और Income Tax उसको रोक दिया गया जांच नहीं करेंगे क्योंकि आपने इलेक्टरल बांड खरीद लिया और छे हजार करोड से भी उपर चंदा इकटा किया गया पांच साल में साड़े पांच साल में BJB पार्टी ने इतना चंदा इकटा किया और ये लोग कहते हैं आपको भी पैसा मिला ठीक है सभी पार्टियों को मिला पर सभी पार्टियों के हाथ में ED तो नहीं था ना सभी पार्टियों के हाथ में income tax नहीं था, CBI नहीं था और विशेश अदालत ने क्या कहा है, उसने कहा है कि ED, क्यों ED का नाम accused number two है, ED क्यों accused number two है, क्योंकि ED का इस्तिमाल दुरुपयो किया गया, income tax का दुरुपयो किया गया, CBI का दुरुपयो किया तो धंकी देकर चंदा एकटा किया गया, तो यह FIR है, इस पर अभी जो कारवाई करनी चाहिए वो होगी, जो न्याय पालिका कहती है, उसके आदेश अनुसार होगी, पर यह Congress Party का FIR नहीं है, यह किसी Congress Party के कारिकरता का FIR नहीं है, यह विशेश अदालत है, और विशेश अदालत किसी प्राइवेट वेक्ती, जो निदी वेक्ती गए थे उनको, इस घोटाले के मामले में है, उसको सब जो जानकारी उनके सामने थी, उस जानकारी के आदार पर उन्होंने कहा, यह F.I.R. दर्श करगो, एक्यूज नमबर यह है, एक्यूज नमबर टू, यह हमने नहीं किया, यह मिशेश अदालत ने करवाया, यह असली मुद्धा यही है करनाटक में, और कल सिंग्वी साब ने और मैंने मांग की थी, कि नहतिक तोर से, राजनी ती छोड़िये, पर नहतिक तोर से, वित्त मंत्री को इस्तिफा अजनी,